नमस्कार सभी को गुड मॉर्निंग। मैं Shubh karan, सहायक आचार्य EAFM. आज हम B.Com Part-1 प्रथम वर्ष के छात्रों के लिए EAFM paper second Indian banking financial system के अंतर्गत यूनिट संख्या थर्ड में भारतीय बैंकिंग नियमन अधिनियम उन्नीस सौ उनचास के संशोधनों के बारे में चर्चा करेंगे। The amendments of Indian banking regulation act 1949। ये प्रश्न आपके यूनिट संख्या थर्ड का प्रश्न है, जो बैंकिंग नियमन अधिनियम उन्नीस सौ उनचास की प्रमुख विशेषताओं के बारे में हमने पूर्व में अध्ययन किया था। उस अधिनियम में उन्नीस सौ उनचास के बाद में विभिन्न प्रकार के जो संशोधन हुए हैं उनके बारे में हम चर्चा करेंगे। जैसा कि मैंने आपको पूर्व की क्लास में बताया कि बैंकिंग नियमन अधिनियम के विभिन्न प्रावधानों में बैंक की परिभाषाएं, बैंकिंग के नाम में संशोधन और भी विभिन्न प्रकार की प्रोविजंस थे, उनमें जो संशोधन हुए हैं उनके बारे में हम चर्चा करेंगे। प्रथम है नाम में परिवर्तन, चेंज इन नेम। सन उन्नीस सौ पैंसठ के संशोधन के अनुसार भारतीय बैंकिंग कंपनी अधिनियम का नाम बदलकर अब भारतीय बैंकिंग नियमन अधिनियम उन्नीस सौ उनचास कर दिया गया है। इस संशोधन के पश्चात यह अधिनियम उन सभी सहकारी साख समितियों पर लागू होगा जो बैंकिंग व्यवसाय करती हैं तथा जो भारतीय बैंकिंग नियमन अधिनियम के अनुसार समामेलित कंपनियां नहीं हैं। अब भारतीय कंपनी अधिनियम उन्नीस सौ छप्पन सहकारी समितियों पर यह नियम लागू नहीं होगा। अर्थात जो समामेलित कंपनियां नहीं हैं उन पे ये सहकारी समिति उन्नीस सौ छप्पन अधिनियम लागू नहीं होगा। और नाम में परिवर्तन इसको भारतीय बैंकिंग नियमन अधिनियम उन्नीस सौ उनचास कर दिया गया है उन्नीस सौ पैंसठ के संशोधन के अनुसार। अगला बिंदु है लाइसेंस प्राप्त करना। जो भी बैंकिंग कंपनियां हैं वो बैंकिंग नियमन अधिनियम उन्नीस सौ उनचास की धारा बावन सॉरी धारा 22 के प्रावधानों के अनुसार <clears throat> प्रत्येक राज्य सहकारी बैंक व केंद्रीय सहकारी बैंकों को रिजर्व बैंक से लाइसेंस प्राप्त करना होगा, क्योंकि इस अधिनियम के लागू होने से पूर्व कार्यरत संस्थाओं को अधिनियम लागू होने की तिथि से तीन माह की अवधि में लाइसेंस के लिए प्रार्थना पत्र देना होगा। जब प्रार्थना पत्र पर निर्णय होने तक ये संस्थाएँ यथावत कार्य करे, कर सकेंगी। यदि रिजर्व बैंक किसी भी संस्था को लाइसेंस नहीं देता है तो उन्हें बैंकिंग व्यवसाय बंद करना होगा। अर्थात बैंकिंग अधिनियम लागू होने के पश्चात या स्थापित होने वाली संस्थाएँ उनके लिए आवश्यक होगा कि बैंकिंग व्यवसाय प्रारंभ करने से पूर्व रिजर्व बैंक से लाइसेंस प्राप्त कर ले। <clears throat> तो इस प्रकार रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया से अधिनियम की धारा <clears throat> 22 में <clears throat> लाइसेंस लेना होगा। बिना लाइसेंस के कोई भी बैंकिंग कंपनी नहीं खोल सकते हैं और अधिनियम जब लागू होने की तिथि से तीन माह की अवधि में लाइसेंस के लिए प्रार्थना पत्र देना होगा। अगला है बैंकर, बैंक और बैंकिंग शब्द का प्रयोग। अधिनियम में ऐसी समस्त सहकारी संस्थाओं को अपने नाम के साथ बैंकर, बैंक और बैंकिंग शब्द जोड़ना होगा जिन पर यह अधिनियम प्रभावी होगा। जो भी बैंकिंग कंपनियाँ हैं, जो भी बैंक है, उनके नाम के आगे बैंक, बैंकर या बैंकिंग का शब्द का प्रयोग बहुत आवश्यक है, तभी वह बैंक माना जाएगा। फोर्थ पॉइंट है न्यूनतम प्रदत्त पूंजी या रक्षित कोष, minimum subscribe capital reserve fund प्रदत्त पूंजी है, उसमें संशोधन अधिनियम की धारा 11 के अनुसार इस अधिनियम के अंतर्गत निम्नलिखित साख समितियों को अपनी प्रदत्त पूंजी व रक्षित कोष के रूप में कम से कम एक लाख रुपए रखने होंगे। अधिनियम 11 के अनुसार जो भी कंपनी है, जो भी बैंकिंग साख समितियों की अपनी प्रदत्त पूंजी के रक्षित कोष में कम से कम एक लाख रुपए रखना होगा, तभी वह बैंकिंग नियमन अधिनियम के तहत बैंकिंग व्यवसाय या बैंकिंग क्रियाएँ या कॉमर्शियल बैंकिंग के रूप में माना जाएगा। अगला बिंदु है नकद कोष की व्यवस्था।
नकद कोष की व्यवस्था धारा चौवालीस के अनुसार प्रत्येक सहकारी साख संस्था को स्वयं के पास रिजर्व बैंक के पास चालू खाते में या केंद्रीय सरकार द्वारा नामांकित बैंक के पास अपनी कुल जमाओं का पंद्रह प्रतिशत या उससे अधिक जो रिजर्व बैंक धारित करे, उनको नकद के रूप में रखना होगा। सहकारी साख संस्थाओं को प्रत्येक माह में पंद्रह तारीख तक एक विवरणी रिजर्व बैंक को भेजनी होगी, जिसमें माह के प्रत्येक शुक्रवार के दिन मांग तथा सावधि जमा राशि पर उल्लेख होगा। अर्थात जो नकद कोष की व्यवस्था है, जो धारा चौवालीस के अंदर कुल जमाओं का पंद्रह प्रतिशत अपने पास रखना होगा। नकद कोषानुपात में विभिन्न प्रकार के जो परिवर्तन हुए हैं, जो कि इसमें उल्लेखित हैं। दिसंबर 2001 में इसको घटाकर 5.5 प्रतिशत वर्तमान में नकद कोषानुपात 4 प्रतिशत रखा गया है। अगला है तरल संपत्ति। जैसा कि आप जानते हैं एसेट्स क्या होती हैं। जो बैंक की जो संपत्ति है, तरल संपत्ति कुल जमाओं का 30 प्रतिशत बैंक अपने पास, रिजर्व बैंक के पास रखती है। रिजर्व बैंक उसको निर्धारित करता है। तो बैंकिंग नियमन अधिनियम में सहकारी संस्थाओं से संबंधित संशोधनों को लागू करने के पश्चात यह व्यवस्था की गई कि रिजर्व बैंक अधिनियम के प्रावधानों के अनुसार रखी गई नकद राशि पंद्रह प्रतिशत के अतिरिक्त इन संस्थाओं को अपने पास कुल जमाओं के तीस प्रतिशत या उससे अधिक जो भी रिजर्व बैंक निर्धारित करे, नकद के रूप में रखना आवश्यक है। रिजर्व बैंक ने इस अधिकार के अधीन तरलता अनुपात को 25 परसेंट से बढ़ाकर नवंबर दो उन्नीस सौ बहत्तर में बत्तीस परसेंट और उन्नीस सौ इक्यासी में पैंतीस परसेंट और जनवरी उन्नीस सौ अट्ठासी में अड़तीस परसेंट कर दिया गया है। जो नरसिम्हा समिति की अनुशंसा के आधार पर मार्च उन्नीस सौ छियानवे के अंत में यह अनुपात अट्ठाईस परसेंट कर दिया गया है। अब यह अनुपात घटाकर तेईस परसेंट कर दिया गया है, जो वर्तमान में तरल कोष अनुपात उन्नीस पॉइंट पाँच प्रतिशत रखा गया है। अगला बिंदु है ऋण लोन संशोधन अधिनियम की धारा बीस सब सेक्शन वन के अनुसार सहकारी बैंकों पर यह प्रतिबंध लगाया गया है कि वे ऐसे व्यावसायिक या औद्योगिक प्रतिष्ठानों को ऋण एवं वित्तीय सहायता नहीं दे सकते जिसमें उनके संचालकों का किसी प्रकार का हित या निहित हो। तो इस प्रकार से ये महत्वपूर्ण भूमिका का भी निर्वहन करते हैं।
बैंकिंग नियमन। अगला बिंदु है ऋण नियंत्रण। धारा 31 में रिजर्व बैंक को सहकारी बैंकिंग संस्थाओं द्वारा दिए जाने वाले ऋण व अग्रिम को नियमित एवं नियंत्रित रखने का अधिकार दिया गया है। इसमें रिजर्व बैंक को साख नियंत्रण की सुविधा भी होगी, तो ऋण नियंत्रण भी अधिनियम 31 के तहत प्रभावी है। शाखा का विस्तार। शाखा का विस्तार बैंकिंग सेक्टर में या बैंक धारा 23 के अनुसार सहकारी बैंकों को अपनी नई शाखा खोलने के लिए रिजर्व बैंक से पूर्वानुमति प्राप्त करना होगा, उनसे अनुमति लेनी होगी। यह इसलिए किया गया है ताकि व्यापारिक बैंक और सहकारी बैंकों के साख विस्तार कार्यक्रम को उचित समन्वय स्थापित किया जा सके। केंद्रीय सहकारी बैंक रिजर्व बैंक की अनुमति के बिना अपने कार्यक्षेत्र में शाखा खोल सकता है। एक कस्बे, गांव, नगर रिजर्व बैंक की अनुमति के बिना शाखा स्थानांतरित किया जा सकता है। ग्रामीण क्षेत्रों में शाखा विस्तार के लिए सहकारी बैंकों को प्राथमिकता दी जा रही है। अगला बिंदु है इन्वेस्टमेंट विनियोग। कुछ विशेष संस्थाओं को छोड़कर या अवस्थाओं को छोड़कर जो सहकारी बैंक व अन्य किसी सहकारी संस्था के अंशों के विनियोग करने के लिए रिजर्व बैंक द्वारा निर्धारित शर्तों का पालन करना होगा। यह प्रतिबंध प्राथमिक सहकारी समितियों द्वारा केंद्रीय बैंकों को अंश खरीदने पर, केंद्रीय बैंक पर या केंद्रीय बैंक द्वारा राज्य सहकारी बैंकों के अंश खरीदने पर लागू नहीं होगा। यदि सहकारी संस्था नियमों के विरुद्ध अंश खरीद लेती है तो उसे उसे तत्काल रिजर्व बैंक को सूचित करना होगा। अगला बिंदु है अंतिम खाते, फाइनल अकाउंट। प्रत्येक व्यापारी बैंक को अपने को प्रत्येक प्रत्येक व्यापारिक सहकारी बैंक को प्रतिवर्ष अपने अंतिम खाते 30 जून को समाप्त होने वाले वर्ष में बनाने होंगे। ये खाते तृतीय अनुसूचित के प्रारूप के अनुसार तैयार करने होंगे। इन खातों पर बैंक के प्रमुख कार्यकारी कम से कम तीन संचालकों के, जहां तीन से कम संचालक हो वहां ही संचालकों के हस्ताक्षर होने चाहिए। जो धारा 31 के अनुसार प्रत्येक बैंक को अपने अंतिम खातों की तीन प्रतियां खाते प्रकाशित होने के छः माह में रिजर्व बैंक को भेजनी होगी। अगला बिंदु है निरीक्षण, इंस्पेक्शन। धारा 35 के अनुसार रिजर्व बैंक को राज्य एवं सहकारी बैंकों का निरीक्षण करने एवं निर्देशन करने का अधिकार है। प्राथमिक बैंकों का निरीक्षण राज्य सहकारी बैंकों के माध्यम से रिजर्व बैंक कर सकता है। अगला, बैंकों को निवेश, विदेशी निवेश बढ़ाने का निर्णय भी लिया गया, जिसमें बैंक को विदेशी प्रत्यक्ष निवेश एफडीआई में फोर्टी नाइन उनचास परसेंट की बजाय चौहत्तर परसेंट हो जाएगा। इसके लिए बैंकिंग नियमन अधिनियम उन्नीस सौ उनचास के यथोचित संशोधन किया जाएगा। इस आशय का निर्णय केंद्रीय मंत्रिमंडल के मार्च 2003 में संपन्न बैठक में लिया गया। तो इस प्रकार बैंकिंग नियमन अधिनियम में भी संशोधन हुए हैं 2003 में। उन्नीस सौ उनचास के बैंकिंग नियमन अधिनियम में संशोधन के लिए अगस्त 2003 में बैंकिंग नियमन संशोधन और अन्य प्रावधान विधेयक 2003 में पारित की गई, किए गए। इस विधेयक को पारित हो जाने से भारतीय रिजर्व बैंक की नियमन शक्तियों में वृद्धि हो गई है। अन्य बैंकों के भांति सहकारी बैंक भी रिजर्व बैंक से सीधे नियमन नियंत्रण निगरानी में है, जो कि सहकारी बैंकों का कामकाज सुनिश्चित होने पर अध्यक्षों को हटाने का अधिकार भी रिजर्व बैंक के गवर्नर को हो जाएगा। इसके अतिरिक्त बैंकिंग कंपनियों को भी अंतर्राष्ट्रीय व्यवहार के अनुरूप गैर विधेयक योग्य या विमोचन योग्य प्रेफरेंस शेयर जारी करने की अनुमति भी प्रावधान में संशोधन का विधेयक किया गया है। विधेयक में सहकारी समितियों की न्यूनतम स्तर की पूंजी 25 लाख रुपए करने का प्रावधान किया गया है, जो स्थानीय क्षेत्रीय बैंकों के लिए 5 करोड़ और बैंकिंग कंपनियों के लिए 100 करोड़ रुपए की पूंजी रखने का भी प्रावधान किया गया है। इसमें विदेशी बैंकों के लिए भी न्यूनतम पूंजी स्तर 100 करोड़ रुपए निर्धारित की गई है। ऐसी सहकारी ऋण समितियाँ जिनकी पूंजी एक लाख से कम है, जो बैंकिंग कारोबार कर रही हैं, इस अधिनियम के लागू होने से तीन वर्ष के भीतर अपना कारोबार बंद भी करना होगा। नई पूंजी सीमा लागू होने के बाद तीन वर्ष के भीतर जो व्यवसाय बंद होगा, उसके बाद कारोबार सहकारी समितियों के लाइसेंस प्राप्त करने पर ही हो पाएगा। तो हम वर्तमान अर्थात दिनांक 8 फरवरी 2018 में बैंकिंग संबंधी जानकारियाँ उनकी रेट इस प्रकार से थी। बैंक रेट छः पॉइंट पच्चीस, रेपो रेट छः परसेंट, रिवर्स रेपो रेट पाँच पॉइंट पिचहत्तर, नकद कोषानुपात चार परसेंट, वैधानिक तरलता अनुपात उन्नीस पॉइंट पाँच, बेस रेट आठ पॉइंट पैंसठ से नौ पॉइंट पैंतालीस, बचत ब्याज दर तीन से चार परसेंट, सावधि जमा दर छः से छः पॉइंट पिचहत्तर, मांग दर चार पॉइंट नौ से छः पॉइंट पाँच, M S M R rate दर है छः पॉइंट पच्चीस। तो इस प्रकार हम आज हमने बैंकिंग नियमन अधिनियम के विभिन्न प्रकार के संशोधनों के बारे में चर्चा की।
जो कि आपके एग्ज़ाम में ये अधिकतर प्रश्न पूछते हैं। दोनों प्रश्नों में जो महत्वपूर्ण प्रश्न है वो बैंकिंग नियमन अधिनियम उन्नीस सौ उनचास के प्रावधान और विशेषताओं से संबंधित ही प्रश्न पूछते हैं। ये प्रश्न भी कई बार आपके एग्ज़ाम में पूछ लेते हैं, तो ये भी प्रश्न महत्वपूर्ण माना गया है। तो अगले वीडियो में हम आपके लिए यूनिट संख्या फोर्थ के बारे में हम चर्चा करेंगे। बहुत ही बहुत धन्यवाद। Thank you very much.